देव भूमी उत्तराखंड जहां समग्र विकास का संकल्प हो रहा है सित्थ, नए हाईवे, सडकें, मजबूत इंफ्रस्ट्रक्चर, बेहतर शिक्षा और स्वास्ते सेवाओं के साथ सभी बुनियादी सुविधाओं का हुआ है विकास प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी के दूरदर्शी नित्रित्व और मुख्य मंत्री पुशकर सिंग्धामी के निरंतर प्रयासों ने राज्ज में चहुमुखी विकास को संभव किया है विकास की इसी यात्रा को आगे पढ़ाते हुए प्रधान मंत्री जी के करकमलो द्वारा लगभग 4200 करोड़ पे की 23 योजनाओं का शिलन्यास और लोकारपन किया जा रहा है आज जिन कारियों का शिलन्यास किया जा रहा है उनमें विभनिक शेत्रों की योजनाओं शामिल हैं किसानों की आय में वृध्धी के लिए 809 करोड़ पे की लागत से सगन सेप के बागानों की खेती और 304 करोड़ पे की लागत से 21,400 पॉलि हाउजों के निर्मार कारिये राज में उचस्तरिय शिक्षा को हरवर्ग तक पहुँचाने के लिए 139 करोड उपे की लागत से 20 मौडल डिग्री कॉलिजों में होस्टल और कम्प्यूटर लेब परवतिय शिक्षेत्रों में लोगों को उच्चतम स्वास्ति सेवाईं पहुचाने के लिए 53 करोड उपे की लागत से अल्मोडा के सोमेश्वर में 100 बैट का सब डिस्टिक्ट अस्पताल और चंपावत में 50 बैट का होस्पिटल ब्लॉक उत्तरा खंड में मजबूत आबदा प्रबंधन तंत्र सुनिश्चित करने के लिए विश्व बैंक की साहता से 474 करोड उपे की लागत से 32 पुलों अग्री सुरक्षा के लिए बचाओ उपकरणों और स्टेट एमर्जेंसी ऑपरेशन सेंटर को अपग्रेट करने का कारिय 178 करोड उपे की लागत से नैनी ताल के बलिया नाला में भुस्खलन की रोक थाम हेतु उपचार कारिये राज में खेल कूत को बढ़ावा देने के लिए 42 करोड उपे की लागत से रुद्रपुर में वेलो ड्रोम और हल्दवानी में एस्टो टर्फ हॉकी ग्राउंट मानसखंड मंदिर माला मिशन के तहट 29 करोड उपे की लागत से जागेशवर धाम, हाट कालिका और नैनदेवी मंदिर में अवस्थापन सुविधाओं के विकास कारिये और राज में कनेक्टिविटी के विस्तार के लिए 827 करोड उपे की लागत से 5 इस्थानों पर राष्टिय राजमार्ग के दो लेन एवं धलान उपचार कारियों का शिला न्यास किया जा रहा है आज प्रधान मंत्री जी के करकमलू द्वारा दस विकास कारियों का लोकारपन किया जा रहा है 392 करोड उपे की लागत से 5 अलग-अलग स्थानों पर सड़क सुध्रडी करां और राष्टिय राजमार्गों के दो लेन कारिये जिससे कुमाउंक शेतर में परियतन और आर्थिक विकास के नए रास्ते खुलेंगे ग्रामेंड छेत्रों में रोट कनेक्टिविटी को बढ़ावा देनी के लिए प्रधान मंतरी ग्राम सड़क योजना के तहत 331 करोड उपे की लागत से 76 मारगों और 25 सेतु जिन से इस्थानिय निवासियों के लिए बाजार, स्कूल, अस्पताल जैसी सुविधाएं उनकी पहुंच में आ गई हैं। इवं तेहरदून में उत्तराखण स्टेट डिजास्टर मेनेज्मेंट अथारिटी के नए भवन पिथारागड में 32 करोड उपे की लागत से निर्मित आर्टिफिशल लेक जो किसानों के लिए सिंचाई में बेहत सहायक होगी। अगला दशक उत्तराखंड का दशक बनाने के लिए सरकार संकल्पुपध है। अगला दशक प्रीशा होगी। झाल झाल